Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज हमारा घातान करकरनी का पांचवा टाइप है. उम्मीद करता हूँ कि इसके सारे टाइप आपको बहुत अच्छे से समझ मा रहे होंगे. आज के टाइप की अगर हम बात करें, तो यहाँ पर एक ऐसी संख्या दे रखी होगी, जिसके हम फैक्टर नहीं कर सकते. तो जब फैक्टर नहीं कर सकते, तो कोशन का टाइप भी चेंज हो जाता है. यहाँ बात करता है कि परिसीमा ग्याद कीजिए, उसकी रेंज निकालिए. बहुत यह अच्छा बहुत महत्पूर कोशन है. सबसे पहले हम इसको डिटेल में सीखेंगे, उसके बाद बिदिन सेकंडों में इस कोशन को हम कैसे हल करेंगे, वो सिखाएंगे. आईए सुरुबात करते हैं कोशन की. कोशन को करने का हमारा सब कोशनों का एक ही तरीका है. सबसे पहले हम जो भी बैल्यू दे रखी होगी, उसको एक्स के बरावर माल लेते हैं, कि माना एक्स बरावर, यह पूरी की पूरी एक्क्वेशन हमने एक्स के एक्क्वल लख ली. दौनों और स्क्वाइर करने पर, एक ही तरीके से हमें सारे के सारे टाइप करने हैं, डेटेल में सीखने के फायदा यह होता है, कि कोश्चन को हमें समझ में आयाता है, कि ट्रिक कहां से निकल कर आती है, क्योंकि इस टाइप के परसलों की सारी की सारी ट्रिक जो है, डेटेल में से ही, कहीं ने कर इसके सॉलूसन से ही निकल कर आती है. क्या करा x square बरावर जब इसका पूरे का square किया तो एक root value यह हट जाएगी यहां से 1 plus और बाकी same ऐसे का ऐसे ही लिख देंगे अब क्या करेंगे यह देखिए यह वाली equation हम इसके x के बरावर रख सकते हैं तो x square बरावर 1 plus x यहां से अगर हमने बरावर से इधर लेकर आए तो यह value क्या हो गई यह कुछ इस तरीके से आपकी द्विघाज समीकरण बन गई अब द्विघाज समीकरण में यहां पर यह ऐसी value आई है जिसके हम factor नहीं कर सकते जब factor नहीं कर सकते ता हमें कैसे करना होता है उसके factor हम कैसे निकालते हैं तो उसके लिए द्विघाज समीकरण के लिए क्या rule है स्रीधराचारे सूत्र अभी एक बार हम इसको detail में समय लिए उसके बाद बिदन सेकेंडों में यकीन मानिए बिदन सेकेंडों में आपको हल करके दिखाऊंगा माइनस का B प्लस माइनस B स्क्वाइर माइनस 4 AC डिवाइड इड़ वाई 2A यह हमारा rule है अब देखिए यहाँ पर यह value समझी है सबसे पहले देखिए यह इसके आगे X square की value क्या हो गई एक यहाँ पर कुछ नहीं दे रखा value एक हो गई और यह अपने आप में पूरी की पूरी constant value है यह एक है तो यह A हो गया यह हमारा B हो गया और यह हमारा C हो गया देखिए B की value हमेशा एक रहेगी इस type के question के लिए B की value हमेशा एक रहेगी प्लस या माइनस वो चिन के according रहेगा यहाँ पर देखिए B की value क्या है माइनस का एक A की value देखिए क्या है प्लस का एक और C अपने आप में पूरा क्या है constant है C constant हो गया अगर हम इस formula में रखे क्योंकि हमें इस formula को छोटा करना है छोटा करने के बाद question को हम within second हो में कर पाएंगे देखिए माइनस का B है और माइनस का एक है तो माइनस माइनस क्या हो गया प्लस 1 प्लस माइनस रूट बैल्यू B स्क्वाइर माइनस एक का स्क्वाइर माइनस के 4 A और C अपन 2 A की बैल्यू 1 अब यहां से हम फार्बूला बना रहे है short cut trick बना रहे है देखिए क्या बन काएगी 1 प्लस माइनस एक का स्क्वाइर गिया तो एक आगया 1 प्लस 4C अपन 2 यह जो है यह हमारा फार्मूला निकल कर आया हमें इसे एपलाई करना है देखिए C क्या है C वो constant value है जो यहां पर दे रखी होती है यहां पर C क्या है एक है बस हमें क्या करना है इससे C की जगे एक रखना है इस फार्मूले के अकोर्डिंग जो हमने यहां पर C लिखा है C बरावर 1 इस question के लिए एक value है तो हम यहां पर एक put करेंगे देखिए क्या निकल कर आएगा 1 प्लस 1 प्लस 4 इंटू 1 और अपन 2 1 प्लस 5 अपन 2 इसको इस equation को हम हल नहीं कर सकते क्योंकि root 5 की exact value हमें नहीं पता होती है तो क्या करेंगे अब देखिए यही समझने वाली बात है सबसे महत्पूर्ण बात यही है कि root 5 की value को हम कैसे निकालना है कैसे exact हल करेंगे इस 5 से पहले ऐसी पूर्ण बर्ग संख्या देखेंगे जो ठीक इससे पहले आती है इससे ठीक पहले क्या आती है कौन सी संख्या आती है 4 और 5 के बाद कौन सी संख्या आती है 9 4 किसका बर्ग है 2 का और 9 किसका बर्ग है 3 का 1 ये वाला plus 2 और divided by 2 कितना आ गया 2 और एक 2 से भाग करी 1,5 और इसमें क्या करा 3 plus 1 और divided by 2 कितना आ गया 2 ये बैल्यू आ गई 1,5 और 2 1,5 से 2 के मद्द 1,5 से 2 के मद्द ये इसका डिटेल तरीका है लेकिन आपको अगर ये कोशन एक्जाम में आता है तो विदिन सेकेंडों में कैसे हल करेंगे बो देखिए बहुत ही इंट्रेस्टिंग है इसी को हमने सौट कर दिया है इसी फार्मूले को हमने सौट करके कैसे किया है देखिए यहां पर जो बैल्यू दे रखी होगी इसका सबसे पहले आप चार से गुणा करोगे जो बैल्यू आएगी उसमें एक एड़ करोगे कर दिया करने के बाद इससे ठीक पहले वाली पूर्ण बर्ग संख्या देखोगे तो इससे ठीक पहले पूर्ण बर्ग संख्या कौन सी होगी चार और ठीक बाद में नो होगी ठीक पहले वाली संख्या देखी पूर्ण बर्ग और ठीक बाद वाली पूर्ण बर्ग संख्या देखी, 6 पूर्ण बर्ग नहीं होती, 7 नहीं होता, 8 नहीं होता, 9 होता है, तो अब क्या करेंगे, यह देखेंगे, कि 4 किसका पूर्ण बर्ग होता है, 2 का, और 9, 3 का, तो एक बार, यह जो 2 है, यह एक में जोड़ दो, और आदा कर दो, कितना आ गय और एक बार यह जो तीन दे रखा है यह एक में जोड़ दो और आदा कर दो तो डेड़ से दो के मत दे केवल सेकेंडों में कोशन को हल कर सकते हैं अगर हम बात करें कि इस फॉर्मूले को अगर यह कब लगाना है यह कब हमें प्रियोग करना है जब हमारे पास कोशन प्लस की बैल्यू का दे रखा होगा तब हमें डारेक्ट यहां पर इस तरीके से करना है अगर मान लीजी यही कोशन माइनस का होता तो केवल और केवल हमें इतना अंतर करना था कि यह वाली जो बैल्यू है यह माइनस की हो जाएगी minus का होने का मतलब यह है कि यह last में जो हम एक add कर रहे हैं यह add ना करके minus का प्रियोग करेंगे घटा देंगे आपके सामने answer आ जाएगा आईए इसके एक दो question को जल्दी से हल करके देखते हैं कितने कम समय में हम इस question को हल कर पाते हैं सबसे पहले देखा कि ऐसी संख्या है जिसके हम factor नहीं कर सकते minus का question है तो करना क्या होगा हमने इसमें क्या गाम किया कि सबसे पहले हमने इसमें चार से गुणा करी चारतियां बारे एक add किया हो गया 13 इसके बाद ठीक इस से ठीक इस से पहले वाली बो संख्या लिखी जो पूर्ण बर्ग संख्या होती है 9 और इसके ठीक बाद पूर्ण बर्ग संख्या लिखी लिखी 16 9 किसका बर्ग होता है 3 का और 16 किसका बर्ग होता है 4 का portion minus का है तो एक बार इस 3 में से एक घटा के आदा कर दो कितना आ जाएगा एक 2 और 2 से 2 को भाद करेंगे एक आ गया और एक बार इस 4 में से एक को घटा कर आदा कर दो कितना आ गया देड़ परिसीमा रेंज कितनी आ गई एक से देड़ के मध्ध है कौन सा option है एक से डेड़ के मध्ध है यह आपका option हो गया minus के लिए हमें last में एक घटा देना है minus वाले question के लिए last में एक घटा दो और plus वाले question के लिए एक जोड दो अई एक question और देखते है plus का pipe सबसे पहले देखा यहाँ पर ऐसी value दे रखी है और range की बात करना है कुछ भी पूछ सकता है range भी कह सकता है और परिसीमा भी कह सकता है हमने क्या गाम किया सबसे पहले हमने 4 से गुणा कर दिया 4 से गुणा करना है आपको logic पता चल गया कि 4 से गुणा क्यों करना है पांचोग 20 इसके बाद एक एड़ करना है एक ही एड़ करना है 21 यहाँ पर देखा हमने कि ठीक इस से पहले कौन सी पूल बर किसंग क्या आईगी 16 और ठीक बाद में 25 16 किसका इसक्वार होता है 4 का और 25 पांच का कोश्चन प्लस का है तो 4 में 1 जोड़ दिया और आदा कर दिया 5 का आदा 12 और 5 में 1 जोड़ दिया और आदा कर दिया 6 का आदा 3 परिसीमा कितनी निकल का अ गई 12 से 13 के मद्दे तहाँ है 12 से 13 के मद्दे देखिये यह चुटकियों में हल हो जाएंगे question इस type के एक ये question जल्दी से आपको इसका answer बताना है comment box में जाकर जल्दी से question का answer बताईए बहुत ही easy question होती है बस यहाँ पर plus और minus का ख्याल रखना होता है और उसके बाद कुछ भी नहीं करना है बहुत बड़ा question है detail में अगर हम इसके जाएंगे तो आप खुद देखिए detail कितनी बड़ी है इस type के question की तो ऐसे question को हमें sword में कहीं न कहीं इसकी जो trick निकल कर आई है वो solution से ही है तो हमें इन question को बहुत ही आसानी से किस तरीके से हल करना है वो आपने देखा ये question जल्दी साब को comment box में जाके इसका answer दीजी बहुत ही easy question है कुछ भी नहीं करना बस minus को देखना है और जो तरीका बताया है उस तरीके साब कर सकते हैं आज के लिए बस इतना ही उम्मीद करता हूँ कि आपको घातांक और करनी का हर टाइप बहुत अच्छे से समझ मारा होगा जल्दी मिलते हैं घातांक और करनी के next आपके साब धन्यवाद